Welcome to CAREER GUIDANCE dear student. आज हम लोग फिर से एक नया टॉपिक लेकर के आए हैं। आज हम लोग gmat की बात करेंगे। जैसा पहले वीडियो में बताया था कि वन बाई वन करके सारे एग्जाम्स को कवर करेंगे साल 2021 में। नया साल भी आने वाला है दो दिन के बाद, और हम लोग एक जनवरी से लगभग लगभग सारे टॉपिक पे आपको कट ऑफ के, ओपनिंग क्लोजिंग रैंक के, एडमिशन प्रोसेस के, एप्लीकेशन फॉर्म का जो भी चीज़ें रहती हैं, एक्स वाई जेड फॉर्म भरने से लेकर के एडमिशन तक का जो भी प्रोसेस रहता है, वन बाई वन करके सारी छोटी बड़ी चीज़ों को मैं कवर करूँगा वीडियो के माध्यम से। और आज हम लोग gmat की बात करेंगे। लास्ट वीडियो में हमने gre की बात करी थी, gmat का थोड़ा सा हम रिव्यू देख लेते हैं। इसमें बहुत ज़्यादा ज़्यादा बड़ा वीडियो नहीं रहेगा ये। आगे हम लोग इसके कट ऑफ की बात करेंगे। तो gmat को ग्रेजुएट मैनेजमेंट एप्टीट्यूड टेस्ट का, ग्रेजुएट मैनेजमेंट एडमिशन टेस्ट को बोलते हैं। ये ग्रेजुएट मैनेजमेंट एडमिशन काउंसिल के द्वारा कंडक्ट करवाया जाता है। और इसके बारे में अगर डिटेल में हम लोग बात करें तो ये एग्ज़ाम लगभग ऑल ओवर वर्ल्ड के लगभग 114 कंट्रीज़ के 7000 बिजनेस प्रोग्राम्स के लिए कंडक्ट करवाया जाता है। मतलब 7000 बिजनेस प्रोग्राम है लगभग 2320 स्कूल्स के जो इसको एक्सेप्ट करते हैं। और अगले आगे हम लोग थोड़ी सी डिटेल में अगर बात करें तो अगर हम लोग सबसे पहले इसकी बात करें कि कब से कंडक्ट करवाया जा रहा है, तो लगभग ये आप देखेंगे यहाँ पे 1960, अ, 1953 में ये एग्ज़ाम पहली बार कंडक्ट करवाया गया था। 67 ईयर लगभग इसका एग्ज़ाम को कंडक्ट करवाते हुए हो गए हैं। और एक्सेप्टेड स्कोर की अगर हम लोग बात करें तो एक्सेप्टेड स्कोर हमने पहले बता दिया मैंने, 114 कंट्रीज जो हैं वो इसको स्कोर को एक्सेप्ट करती हैं। पार्टिसिपेटिंग इंस्टीट्यूट की अगर मैं बात करूं, मैंने अभी बताया था 2320 स्कूल के स्कोर को पार्टिसिपेट करते हैं लगभग 7000 प्रोग्राम के लिए। पर्पस एग्जाम का क्या होता है, पर्पस की बात करें, admission in graduate management programs of B school, जो बी स्कूल्स के ग्रेजुएट मैनेजमेंट प्रोग्राम है उनमें एडमिशन देने का इसका पर्पस रहता है। अगर स्पेशलाइजेशन की बात करें कि किस लिए फेमस है, तो मैं एमबीए की, ये एमबीए डिग्री के लिए फेमस है। और मास्टर ऑफ अकाउंटेंसी और मास्टर ऑफ फाइनेंस जैसे वेरियस फील्ड हैं बिजनेस अकाउंटेंसी के और बिजनेस के जो भी वेरियस फील्ड हैं, इन फील्ड्स में ये एमबीए की डिग्री प्रोवाइड करवाता है स्टूडेंट्स को। इसके बाद हम लोग बात करते हैं कि इसका एग्जाम मोड की। एग्जाम मोड की अगर हम लोग बात करें तो मोड ऑफ एग्जाम में आप देख रहे हैं ऊपर एग्जाम मोड में अगर हम बात करें कंप्यूटर बेस्ड ऑनलाइन पेपर होता है। एज लिमिट की बात करें मिनिमम 18 ईयर इसमें एज लिमिट मांगी जाती है। जैसे कि gre में मैंने बताया था कि कोई भी स्टूडेंट एग्जाम को दे सकता है, लेकिन जब आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट होगा आपके स्कोर का यूज आप तभी कर पाएंगे। अगर कोई बच्चा अगर मान लीजिए ग्रेजुएशन फर्स्ट ईयर में है और उसका एज अगर 19 साल या 20 साल है तो वो इस एग्जाम को दे सकता है। 18 साल से कम उम्र का बच्चा इसको नहीं दे सकता है। मिनिमम एज इसमें 18 साल मांगी जाती है। और अगर आपने ग्रेजुएशन सेकेंड ईयर में या फर्स्ट ईयर में इस एग्जाम को क्वालिफाई कर भी लिया तो आपको लगभग ये स्कोर की वैलिडिटी इसकी जो रहती है वो लगभग 5 ईयर रहती है। 5 ईयर तक इसका स्कोर कार्ड वैलिड रहता है, जैसे gre का रहता है। आगे अगर हम लोग बात करें क्वालिफिकेशन की, तो कैंडिडेट को जो है बैचलर डिग्री चाहिए किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से, किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से, रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से आपको बैचलर डिग्री चाहिए। और उसके बाद हम लोग अगर रीअपियर की बात करें तो दोबारा ये एग्जाम कब दे सकते हैं, तो हर 16 दिन में ये बच्चा एग्जाम दे सकता है। स्टूडेंट जो भी अगर gmat का एग्जाम दे रहा है तो जिस दिन वो एग्जाम दे रहा है उसके नेक्स्ट 16 दिन के डेज के बाद वो फिर से अप्लाई कर सकता है। अटैम्प्ट की बात करें, 5 अटैम्प्ट इसमें मिलते हैं आपको एक साल में। एक साल में एक कैंडिडेट एक साल में इसको 5 बार दे सकता है। और लगभग टोटल gmat की अगर बात करें तो लगभग पूरे टाइम में वो 8 बार ये एग्जाम दे सकता है।
उसके बाद हम लोग बात करें ड्यूरेशन की, तो लगभग साढ़े तीन घंटे मतलब थ्री पॉइंट फाइव आवर का एग्जाम होता है और इसमें ब्रेक टाइम भी इंक्लूड रहता है। टोटल मार्क्स की बात करें 800 नंबर का लगभग 800 मार्क्स का इसका टोटल स्कोर रहता है, जिसमें से आपको स्कोर गेन करना रहता है। अभी मैं आगे लगभग टॉप टेन बिजनेस स्कूल के मैं कट ऑफ की बात करूंगा आउट ऑफ 800। एप्लीकेशन फीस की बात करें तो लगभग ढाई सौ डॉलर, लगभग टू फिफ्टी यूएसडी डॉलर इसका एप्लीकेशन फीस लगभग सत्रह हज़ार रुपये बनता है जाके। टेस्ट सेंटर की बात करें 650 टेस्ट सेंटर बनते हैं, लगभग one forty country, one fourteen countries में 650 सेंटर्स बनाए जाते हैं। स्कोर ग्रेड की अगर वैलिडिटी की मैंने बताया था पाँच साल तक इसका स्कोर जो है वैलिड रहता है। और annual number of test takers की अगर बात करें कितने साल में बच्चे इस एग्जाम को देते हैं, लगभग दो लाख बच्चा हर साल इस एग्जाम को देता है। आगे हम लोग बात करते हैं exam pattern की बात कर लेते हैं। exam pattern में अगर हम बात करें तो फोर सेक्शन में एग्जाम लिया जाता है, फोर सेक्शन में एग्जाम होता है। मैं अगर सेक्शन की बात करूं तो सेक्शन नंबर पहले नंबर पे आप देख रहे हैं एनालिटिकल राइटिंग का एक पोर्शन होता है जिसको एसे राइटिंग भी बोलते हैं, एनालिटिकल राइटिंग असेसमेंट इसको बोलते हैं। इसमें एसे राइटिंग का टेस्ट आपका मतलब राइटिंग स्किल को चेक किया जाता है, लगभग 30 मिनट मिलते हैं, एक क्वेश्चन होता है। और इसमें अगर टाइप ऑफ क्वेश्चन की बात करें तो एनालिसिस ऑफ एन आर्गूमेंट, एक आर्गूमेंट दिया जाएगा, एक टॉपिक दिया जाएगा, इस पर आपको एसे लिख के दिखाना, मतलब मैंने बताया कि राइटिंग स्किल्स को आपको चेक किया जाएगा। दूसरे नंबर पर अगर बात करें तो इंटीग्रेटेड रीजनिंग पूछी जाती है। इंटीग्रेटेड रीजनिंग में तीस मिनट का टाइम मिलता है, बारह क्वेश्चन होते हैं और इसमें आपका ग्राफिक्स इंटरप्रिटेशन होता है, उसके बाद टेबल एनालिसिस होता है, मल्टीपल सोर्स रीजनिंग के इसमें क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं। नेक्स्ट हम लोग अगर बात करें क्वांटिटेटिव रीजनिंग की अगर बात करें तो बासठ मिनट का टाइम लगता है, सिक्सटी टू मिनट्स का इसमें टाइम मिलता है और इकतीस क्वेश्चन इसमें पूछे जाते हैं। इसमें डाटा सफिशिएंसी, प्रॉब्लम सॉल्विंग जैसे क्वेश्चन इसमें पुटअप किए जाते हैं। नेक्स्ट हम वर्बल रीजनिंग की अगर बात करें तो फोर्थ नंबर, फोर्थ नंबर पर अगर हम वर्बल रीजनिंग की अगर बात करें तो वर्बल रीजनिंग में आप देख रहे होंगे 65 मिनट्स का टाइम मिलता है, 36 क्वेश्चन इसमें पूछे जाते हैं। इसमें आपका रीडिंग कंप्रीहेंशन, क्रिटिकल रीजनिंग, उसके बाद सेंटेंस करेक्शन का जो इसमें सेंटेंस करेक्शन वाला जो पार्ट है GRE में भी पूछा जाता है, मैंने बताया था लास्ट वीडियो में। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं, अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे टॉप बी स्कूल्स की। मतलब टॉप बी स्कूल की अगर हम लोग स्कोर की बात करें तो आप देख रहे हैं कि IIT IIM Bangalore, top B school की अगर हम लोग बात करें तो आप देख रहे हैं कि आईआईएम बैंगलोर, आईआईएम बैंगलोर का जो कट ऑफ रहता है वो लगभग 740, ये आउट ऑफ 800 में बात कर रहा हूँ, लगभग सात सौ चालीस, सेवन फोर्टी जो है वो आपका आईआईएम बैंगलोर कट ऑफ जाता है। स्टैनफोर्ड की बात करें seven thirty four, Wharton university की बात करें seven thirty two, Harvard university की बात करें सेवन थर्टी, शिकागो यूनिवर्सिटी की बात करें seven thirty, Columbia CBS Columbia business school इसको बोलते हैं, इसकी बात करें सेवन ट्वेंटी सेवन, एमआईटी की बात करें सेवन ट्वेंटी सेवन, येल यूनिवर्सिटी की बात करें सेवन ट्वेंटी, उसके बाद UCL university of California Los Angeles को बोलते हैं, एंडरसन में बना हुआ इसका कैंपस है, सात सौ उन्नीस इसका जो है सेवन नाइन्टी जो है नाइनटीन जो है इसका कट ऑफ जाता है। और मिशिगन रॉस यूनिवर्सिटी की अगर बात करें तो हम लोग यहाँ पे सात सौ मतलब सेवन नाइन्टी आउट ऑफ 800 ये आपका स्कोर रहता है। तो ये हम लोगों ने GMAT का थोड़ा सा रिव्यू देखा और वन बाई वन करके जैसे मैंने पहले बताया था हम लोग सारे चैप्टर को कवर करने वाले हैं। और इसमें अब होना ये है कि हम लोग नेक्स्ट वीडियो जो है वो आइल्ट्स या टॉफेल पे बनाने वाले हैं। अब धीरे धीरे करके मैं सारे रिव्यूज़ को इंट्रोडक्शन करके बताता जा रहा हूँ सारे वीडियोज़ को, और धीरे धीरे करके हम लोग इनके कट ऑफ की बात करना शुरू करेंगे। लगभग 140 कंट्रीज़ के 2300 कॉलेजेस जो इसके स्कोर को एक्सेप्ट करते हैं, उन 2300 कॉलेजेस के वन बाई वन करके अगर मैं वीडियोस बनाने स्टार्ट करूंगा तो बहुत सारी लंबी सीरीज हो जाएगी। लेकिन हम शॉर्ट वीडियोस इसको बनाना स्टार्ट करेंगे और वन बाई वन करके इसके कट ऑफ की बात करेंगे। मैं ये चाहता हूँ कि जितना भी एवरेज स्कूल्स का बच्चा है या एवरेज सिटी का बच्चा है वो GMAT, GRE, TOEFL, IELTS, SAT, MAT, XAT जितना भी एग्जाम होता है वो सारे एग्जाम को जाने, उनके उनके प्रोसेस के बारे में उसको पता होना चाहिए, नंबर ऑफ जो एग्जाम्स के अटैम्प्ट होते हैं उसके बारे में पता होना चाहिए, एलिजिबिलिटीज़ के बारे में पता होना चाहिए। जो भी बच्चा ग्रेजुएशन कर रहा है वो केवल कैट तक, अब जैसे कैट एक वेल नोन एग्जाम है, कैट के बारे में भी हम लोग वीडियो बनाएंगे, तो कैट के अलावा भी जितने सारे एग्जाम्स होते हैं नेशनल एंड इंटरनेशनल लेवल पे, मैं आपको बता दूं कि gmat का स्कोर, एक इंपॉर्टेंट बात मैं बता दूं कि gmat के स्कोर को इंडिया के भी टॉप स्कूल्स उसको एक्सेप्ट करते हैं, जिसमें आईएम्स भी हैं और बहुत सारे टॉप भी स्कूल्स जैसे एसपी जैन है, नरसी मुंजा, इस टाइप के स्कूल जो हैं, या आईवीएस हैदराबाद है, इस टाइप के स्कूल आपको इसके स्कोर को एक्सेप्ट करते हैं, बिजनेस स्कूल इस, इस स्कोर को एक्सेप्ट करते हैं। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आगे फॉरवर्ड करें, ऐसे ही आगे भी हम और सारे टॉपिक पे वीडियो आपके लिए लेके आते रहेंगे। Thank you very much. इसको सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलें। Thank you very much.